Everyone, I hope you all are very well. I am MAYANK AGRAWAL. आज हम इस वीडियो में कंप्लीट the Hindu news और एडिटोरियल्स का एनालिसिस करेंगे। सबसे फर्स्ट जो न्यूज़ है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनवाइट किया है यूनियन और जो फार्मर्स की यूनियन है उनको टॉक के लिए। फार्मर्स की जो डिमांड है वो ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ऑल टुगेदर या तो ये जो फार्म लॉज हैं उनको स्क्रैप कर दे, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है एमएसपी का जो क्लॉज है वो ऐड करे, जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने थ्री फार्म लॉ प्रपोज किए हैं, क्योंकि जो फार्मर्स हैं उनका ये एप्रीहेंशन है कि आगे चल के जो गवर्नमेंट है उन्होंने अगर मार्केट फ्री मार्केट का सिस्टम कर दिया है एमएसपी के ऊपर, तो इससे प्रॉब्लम ये होगी कि आने वाले टाइम में अगर गवर्नमेंट एमएसपी पे परचेस नहीं करती है तो जो कैपिटलिस्ट हैं या जो प्राइवेट ट्रेडर्स हैं वो आगे चल के खुद रेट डिसाइड करेंगे, जो कि बहुत ही कम होगा उनकी जो इनपुट कॉस्ट होती है उससे। दैट्स वाई फार्मर्स जो है वो एजिटेट कर रहे हैं। अब इसके बाद इसके ऊपर एक एडिटोरियल भी है कि जो फार्मर्स हैं उनका ये इशू जो है वो लेजिटिमेट है, उसमें इस बात को बताया गया है। अब ये जो सेकेंड न्यूज़ है वो आ रही है जो संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसकी जो अभी रिसेंट समिट हुई, जो वर्चुअल समिट हुई जिसमें इंडिया ने उसमें हेड किया था, उसमें इंडिया के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं एम वेंकैया नायडू, उन्होंने क्रॉस बॉर्डर टेरर जो है एससीओ रीजन में सबसे बड़ा चैलेंज है, बिकॉज जो एससीओ है उसमें एट कंट्रीज़ आती हैं और जिसमें कि चार जो हैं सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, उसके बाद जो है वो चार उसमें इंडिया, चाइना, रशिया और पाकिस्तान जो हैं वो इंडक्ट हैं। जो एससीओ है वो एक inter governmental organisation, international organisation है, जो कि यूरेशियन पॉलिटिकल मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि पर्टिकुलरली पीस को मेंटेन करना, सिक्योरिटी स्टेबिलिटी को मेंटेन करना, इस रीज़न में ये उसका काम है। 2001 में एससीओ को क्रिएट किया गया था और एससीओ की जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं वो रशियन हैं और चाइनीज़ हैं। अब एससीओ के क्रिएट करने से पहले जो 1996 है उसमें सिर्फ जो है वो पांच कंट्रीज़ थी जिसको संघाई फाइव बोला जाता है, जो कि Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia and Tajikistan, ये जो हैं फाइव मेंबर्स थे। उसके बाद जो है वो इंडक्ट किया गया उज्बेकिस्तान को 2001 में, तो उसको एससीओ रीनेम कर दिया गया। और 2017 में इंडिया और पाकिस्तान को इंडक्ट किया गया। जो पाकिस्तान को इंडक्ट किया गया वो चाइना की वजह से इंडक्ट किया गया। इस तरह से जो एससीओ हैं उसके जो हैं वो आठ मेंबर्स हैं। तो एक बार मैप के साथ एससीओ के जो मेंबर्स हैं उनको देख लेते हैं।
आप ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ग्रुप ज्वाइन करने से आपको बेनिफिट ये होगा कि जो भी करंट अफेयर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं उनके डिटेल्ड जो स्टैटिक नोट्स होते हैं वो आपको इधर से आ, मिल जाएंगे। जो भी करंट में डेली द हिंदू से न्यूज़ आती है या कुछ एडिटोरियल्स से रिलेटेड जो भी उसमें स्टैटिक टॉपिक होते हैं वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अब यहाँ पे जो एससीओ से रिलेटेड जो मैप है वो कुछ इस तरह से है कि ये इसके जो हैं कुछ मेंबर स्टेट्स हैं, जिसमें कि चाइना जो आपको ब्लू कलर से दिख रहा है, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India and Pakistan. और इसके कुछ ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं जो कि ग्रीन कलर से बने हुए हैं, Afghanistan, Belarus, Iran and Mongolia. इसके बाद कुछ डायलॉग पार्टनर्स हैं, आर्मेनिया, अजरबैजान जो कि डार्क ब्लू कलर से हैं, श्रीलंका, कंबोडिया एंड टर्की। तो और कुछ गेस्ट अटेंडीज़ हैं, आसियान है, तुर्कमेनिस्तान है, सी I S है एंड यूनाइटेड नेशंस। अब इसके बाद जो नेक्स्ट आर्टिकल है, हेल्थ मिनिस्ट्री ने जो है वो वायरस को कर्ब करने के लिए मार्केट में वायरस को कर्ब करने के लिए कुछ ऐसा एसओपी लॉन्च किया है। वो अपने लिए इम्पोर्टेंट नहीं है because वो डेली होता रहता है। Then next है all party meet on Friday. Friday को जो है वैक्सीन से रिलेटेड ऑल पार्टी मीट है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट प्रोविज़न है डेमोक्रेसी का, जहाँ पे रूलिंग पार्टी मेजोरिटी में होने के बाद भी सारी पार्टी से डिस्कशन करती है रिलेटेड टू एनी टॉपिक। तो ये डेमो डेमोक्रेसी के लिए एक अच्छी बात है। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है कि जो केरला में पर्टिकुलरली एक केरला और तमिलनाडु में एक नया जो साइक्लोन है वो आने वाला है थ्री दिसंबर के आसपास, जो कि केरला और जो श्रीलंका का वेस्टर्न ईस्टर्न कोस्ट है वहाँ पे जो है वो आके टकरा सकता है। ऐसा प्रेडिक्शन जो है वो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने किया है। तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है उसके बारे में एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है वो चीफ ऑर्गेनाइजेशन है जो मेट्रो मेट्रोलॉजी, सिस्मोलॉजी और एसोसिएटेड जो सब्जेक्ट हैं उससे रिलेटेड स्टडी करता है और अपने जो प्रेडिक्शन है या प्रोजेक्शन है वो टाइम टू टाइम देता है। ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर आता है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और 1875 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। तो ये जो है वो डिफरेंट जो मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेशंस हैं वो करता है, साथ में जो वेदर फोरकास्टिंग है उससे रिलेटेड टॉपिक और वेदर से जो भी डिपेंडेंट एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए जो हेल्पफुल चीज़ें रहती है जैसे इरिगेशन है, एग्रीकल्चर, एविएशन, शिपिंग है, उनकी ये हेल्प करता है।
अब इसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे कोई भी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, सारी की सारी जो है पॉलिटिकल न्यूज़ है या ऐसी न्यूज़ है जो अपने लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट बात की जा रही है जो आ, आ, एक लॉ स्टूडेंट हैं, उन्होंने प्ली जो है वो लगाई है दिल्ली हाई कोर्ट में कि जो भी प्रिजन इनमेट्स होते हैं उनका जो जेंडर है या थर्ड जेंडर भी प्रिजन अथॉरिटीज़ को वहाँ पे बताना चाहिए, जिससे कि जो ट्रांसजेंडर प्रिजनर्स हैं उनके बारे में जो एनसीआरबी जो अपना डाटा रिलीज़ करती है हर साल, प्रिजन स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट जो एनसीआरबी देती है उसमें थर्ड जेंडर के तौर पे ट्रांसजेंडर के बारे में बताया जाना चाहिए, जिससे कि उनको प्रॉपर गारंटी हो सके उनकी सिविल राइट्स के बेसिस पे, साथ में उनको जो है कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स और कुछ बेसिक ह्यूमन राइट्स उनका पर्टिकुलरली जेल में अगर हरेसमेंट हो रहा है तो जो कुछ सिविल राइट एक्टिविस्ट हैं वो उस डाटा में से देख के लोगों की जो है पर्टिकुलरली हेल्प कर सकें। अब यहाँ पे जो अपने लिए इम्पोर्टेंट है वो है N C R B. N C R B जो है वो एक नोडल एजेंसी है जो कि होम मिनिस्ट्री के अंडर वर्क करती है और एक ऑथेंटिक सोर्स है जो पर्टिकुलर डाटा होता है क्राइम का इंडिया में। वेरियस पैरामीटर जैसे कि एक्सीडेंट होते हैं, सुसाइड होते हैं सारी स्टेट्स में, और ये उसको फॉर्म करता है। 1986 में ये इस्टेब्लिश हुआ था, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और ये जो है मॉनिटरिंग एजेंसी है crime and criminal tracking network system. साथ में ये जो प्रोजेक्ट है नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के अंदर आता है। फिंगरप्रिंट साइंस के लिए जो है वो ये अपना लोगों को जो है वो ट्रेनिंग भी देती है। एनसीआरबी जो है चा, चार एनुअल पब्लिकेशन पब्लिश करती है, जैसे क्राइम है, प्रिजन स्टेटिस्टिक्स है, एक्सीडेंटल डेथ्स है, सुसाइड्स है, फिंगरप्रिंट है। ये चार जो हैं, इन चार चीज़ों के ऊपर एनसीआरबी अपनी रिपोर्ट जो है वो लेके आती है। आपने अभी तक इस ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे आपको कमेंट डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप वीडियो को डेली देखते हैं तो एटलीस्ट चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें। अब इसके बाद जो नेक्स्ट है कि दिल्ली में जो एयर क्वालिटी है वो लास्ट ईयर से ठीक नहीं है और अभी पर्टिकुलरली जो उसका जो मेन कॉज है वो स्टबल बर्निंग है। पंजाब और हरियाणा जैसे स्टेट्स हैं जहाँ पे जो फार्मर्स हैं वो स्टबल जो है उसको बर्न कर देते हैं, because उनको जो नेक्स्ट क्रॉप है उसका जो सोइंग सीज़न है उसके लिए बहुत कम टाइम बचता है, तो वो जो है स्टबल बर्निंग कर देते हैं। अब जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो एक इंस्टीट्यूट है पूसा इंस्टीट्यूट, उन्होंने एक नया जो डिकम्पोज़र लॉन्च किया था जो, जो कि फंजाई पे बेस्ड था। जो फंगस रहती थी वो फंगस जो है वो स्टबल को डिकम्पोज कर देती थी, तो उसका जो है वाइडली यूज़ किया जाना चाहिए। अगर स्टबल बर्निंग से फाइट करनी है और फार्मर्स को उसको अफोर्डेबल रेट पे प्रोवाइड किया जाना चाहिए, जिससे कि मेजर जो पॉल्यूशन की प्रॉब्लम है उससे बचा जा सके। तो अब यहाँ पे जो पॉल्यूशन ये सारा कुछ एनालिसिस कौन करता है कि जो पॉल्यूशन हो रहा है वो काम है C P C B central pollution control board का। जो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है वो स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है under ministry of environment forest and climate change. इसको 1974 में इस्टेब्लिश किया गया था। तो ये जो अपना काम है वो स्टेट एजेंसीज से जो है वो कोऑर्डिनेट करना, उनको जो है इंस्ट्रक्शन देना, ये सारे कुछ काम हैं सीपीसीबी के। नेक्स्ट यहाँ पे no separate flag constitution for Nagaland says governor. अब यहाँ पे इशू क्या है, जो नागालैंड है वो पर्टिकुलरली जब से आसाम को एनेक्स किया था ब्रिटिशर्स ने, उसके बाद से लेके 1826 से इस इशू का ओरिजिन है, तब से अभी तक 2015 तक रिसेंटली नागास के साथ सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत बार ऐसा जो है वो टाई अप किया है, उनके साथ जो है वो इशू जो है उसको ख़त्म करने की कोशिश की है। बार बार वहाँ के जो लीडर्स हैं, जो कि एन एस सी एम जो वहाँ की एक ग्रुप है, national socialist council of Nagaland, Isak Muivah, ये दो पर्सन थे, इन्होंने ये बनाया था ग्रुप। तो इनकी डिमांड है कि जो नागालैंड है वो उसका एक ग्रेटर नागालैंड होना चाहिए, जो आसपास के थ्री स्टेट्स हैं उसको जोड़ देना चाहिए नागालैंड में, उसका कुछ रीज़न साथ में जो है वो म्यांमार का कुछ रीजन भी नागालैंड में इंक्लूड करके ग्रेटर नागालैंड बनाना चाहिए, जिसके बाद जो नागालैंड है उसका एक सेपरेट फ्लैग होना चाहिए और नागालैंड का अपना कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट इनके साथ जो है बहुत बार ऐसा पीस टॉक कर चुकी है, बट हर बार ये जो पीस टॉक है वो उतना जो है वो रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं हो पाता है। तो इनकी जो डिमांड है उसके ऊपर जो नागालैंड के गवर्नर हैं एन रवि, उन्होंने ये बात बोली है कि it can not be given constitution and flag, ये जो है इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है और वो रहेगा। नेक्स्ट, आप इसकी पूरी टाइमलाइन जो है वो नोट्स में आप एक्सेस कर सकते हैं, वहाँ पे दी हुई है। नेक्स्ट बात की जा रही है, राजस्थान जो है वो प्लान कर रहा है कि वो इलेक्ट्रिफिकेशन करेंगे जो आंगनवाड़ीज़ होते हैं, तो ये एक मेजर स्टेप हो सकता है। अगर ये स्टेप थोड़ा पहले लिया जाता तो अभी जो वैक्सीन प्रोवाइड करनी है उसमें जो कोल्ड स्टोरेज की फैसिलिटी है वो इंडिया में जो आंगनवाड़ी का नेटवर्क है उसमें पर्टिकुलरली जो है वो अगर इलेक्ट्रिफिकेशन होता है तो वहाँ पे कोल्ड स्टोरेज की फैसिलिटी क्रिएट की जा सकती है, जिसमें कि वैक्सीन को हर एक गांव में हर एक जो आंगनवाड़ी है वहाँ पे जो है वो रखा जा सकता है। इंडिया में जो है वो फोर्टीन लाख आंगनवाड़ीज़ हैं, तो अगर कुछ आंगनवाड़ीज़ का इलेक्ट्रिफिकेशन होगा तो उसमें जो और भी ज़्यादा जो लोग हैं जो एडोलेसेंट्स गर्ल हैं या जो चिल्ड्रन हैं वो और उनकी जो अटेंडेंस है वो आंगनबाड़ी में बढ़ेगी। यहाँ पे कुछ स्टैटिस्टिक्स दिया हुआ है जो लास्ट ईयर यूनियन गवर्नमेंट के जो सीनियर ऑफिसर हैं उन्होंने बताया कि गवर्नमेंट जो 14 लाख आंगनबाड़ीज़ हैं कंट्री में, उनमें से 2.5 लाख को जो है वो अपग्रेड करना चाहती है और पार्लियामेंट में उन्होंने डाटा प्रोवाइड किया जिसमें कि 3.6 लाख आंगनबाड़ी ऐसी हैं जिनके पास कोई भी टॉयलेट फैसिलिटी नहीं है। 1.6 लाख के पास जो है ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी नहीं है। Drinking water facility it mean to say that बाहर जो वो हैंडपम्प होता है वो भी नहीं है वहाँ पे, इवन जो है वो रिमोट एरियाज़ में है तो वहाँ पे वाटर की जो प्रॉपर फैसिलिटी वहाँ पे नहीं है। 12% आंगनबाड़ी ऐसी हैं जो कच्चा बिल्डिंग में है और अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और बिहार, तमिलनाडु में इतने परसेंट जो हैं ऐसी आंगनबाड़ीज़ हैं जिनके पास अपनी जो है वो पक्की बिल्डिंग भी नहीं है। नेक्स्ट जो अब इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, ये जो वेस्ट का पेज है, इसमें ऐसी कोई भी जो न्यूज़ है वो अपन डिस्कस करें वो नहीं है। नेक्स्ट है ये जो आर्टिकल है इसमें बात की गई है जो 26/11 का जो अटैक हुआ था उसमें जो तहाबुर राणा का रोल है उसके बारे में डिस्कस किया गया है, तो ये इम्पोर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट ये जो आर्टिकल है वो बात कर रहा है फार्म लॉस के बारे में और इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा जो मंडीज़ हैं उनको इस्टेब्लिश किया जाना चाहिए, उस बारे में इसमें जो है वो बात की गई है। नेक्स्ट ये जो आर्टिकल है वो कोविड नाइन्टीन के ऊपर पूरी तरह से बेसिस है, तो उस पर भी बात नहीं करेंगे। नेक्स्ट ये वाला जो आर्टिकल है वो बात कर रहा है जो सेंट्रल गवर्नमेंट का 20 नवंबर को जो नोटिफिकेशन आया था उसमें उन्होंने जो आयुर्वेदिक डॉक्टर्स हैं उनको जो कुछ 58 तरह की जो सर्जरीज़ हैं उनको करने परफॉर्म करने की जो परमिशन है वो प्रोवाइड की है, तो उसके बारे में ये आर्टिकल बात कर रहा है। नेक्स्ट ये वाला जो आर्टिकल है वो बात करता है इंडिया और नेपाल के जो टाइज़ हैं उसके बीच में, उसके बारे में, बिकॉज़ अभी जो रिसेंटली फॉरेन सेक्रेटरी हैं हर्षवर्धन श्रृंगला, उनकी जो विज़िट थी नेपाल में उसके बारे में, उसकी वजह से ये आर्टिकल है। नेक्स्ट ये बात कर रहा है कि जो छत्तीसगढ़ वाला रीजन है वहाँ पे जो मायो माओइस्ट हैं या फिर जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज़म है उससे कैसे गवर्नमेंट जो है वो फाइट कर सकती है और जो सीआरपीएफ है उसकी जो एक्स्ट्रा बटालियन है वो वहाँ पे डिप्लॉय की जा रही है, उसके बारे में डिस्कस किया गया है। आज का जो कैरिकेचर है वो बात करता है कि अभी रिसेंटली हैदराबाद में जो वहाँ के जो ग्रेटर हैदराबाद के नगर निगम के इलेक्शन थे उसमें जो भारतीय जनता पार्टी है उनकी तरफ से जो है अमित शाह और अदर जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन्होंने जो है वो कैंपेनिंग की, बिकॉज़ वो जो है वो रीजन उसमें 28 ऐसी विधानसभा सीट्स हैं जिन पे एक बार में कैंपेनिंग की जा सकती थी, तो that's why उन्होंने इस रीज़न को बहुत ज़्यादा ही फोकस दिया। दूसरी तरफ जो फार्मर्स हैं वो अपना प्रोटेस्ट कर रहे हैं एमएसपी के लिए, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है उसको डिमांड कर रहे हैं कि उसको एक स्टैट्यूटरी और ऑब्लिगेशन गवर्नमेंट प्रोवाइड करे जिससे कि वो श्योर हो जाएं उस बात के लिए कि उनको एमएसपी हमेशा ही मिलता रहेगा। अब आज का जो डाटा पॉइंट है इसमें डिस्कशन किया गया है कि इंडिया का जो स्टेट ऑफ करप्शन है वो जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है इन्होंने कंडक्ट किया था और ये एक पब्लिक सर्वे है जिसमें ये पता लगाया गया कि अंडर the table कितने लोग ऐसा आ, कितने लोगों को ऐसा लगता है कि जो करप्शन है। तो बहुत सारे लोग जो हैं इंडिया में, लगभग 89% लोगों को ऐसा लगता है कि इंडिया में बहुत ज़्यादा ही करप्शन है। और साथ में जो है वो ब्राइबरी रेट, कोई आपको काम कराना है तो 39% तक आपको ब्राइबरी देनी पड़ेगी, ब्राइब देनी पड़ेगी जो पर्टिकुलर आपका कोई भी गवर्नमेंट से रिलेटेड वर्क होता है उसके लिए। और बहुत सारे जो इंडिया में लोग हैं, लगभग 50% लोगों का मानना है कि ये एक ग्रोइंग कंसर्न है ब्राइब का पर्टिकुलरली, और अगर जो है वो ब्राइब नहीं दी जाती है तो उसकी वजह से कुछ सर्विसेज जो हैं जैसे पुलिस है, आईडीज़ है, यूटिलिटीज़ हैं, पब्लिक हेल्थ सेंटर है, पब्लिक स्कूल्स हैं, तो वहाँ पे जो है सर्विसेज डिस्टर्ब हो जाती हैं। Then bribe for votes, तो इंडिया जो है वो फोर्थ नंबर पे आता है और थाईलैंड जो है वो फर्स्ट नंबर पे आता है इस केस में एशियन कंट्रीज़ में, जहाँ पे जो है वो ब्राइब दी जाती है वोटर्स को लुभाने के लिए कि वो पर्टिकुलर पार्टी को जो है वो अपना वोट कास्ट करें। अब ये जो आर्टिकल है सबसे first, the perils of deregulated imperfect agri market, मतलब अगर पर्टिकुलरली गवर्नमेंट जो है वो एग्रीकल्चर मार्केट को डीरेगुलेट कर देती है पूरी तरह से तो उसके क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे जो एग्रीकल्चर मार्केट है उसके ऊपर। तो यहाँ पे बात की जा रही है, आर्टिकल की स्टार्टिंग ऐसे होती है कि जो ये फार्मर प्रोटेस्ट है मेसिवली इंडिया के जो हरियाणा, पंजाब और कुछ वेस्टर्न यूपी वाला रीजन है वहाँ के जो फार्मर्स हैं वो सबसे ज़्यादा इस बात के ऊपर प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि आने वाले टाइम में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं वो मार्केट में आएंगे और जो फार्मर्स हैं उनके लिए जो मंडी अभी ओपन है वो गवर्नमेंट धीरे धीरे जो है उसको फेज़ आउट कर देगी और आने वाले टाइम में पूरी तरह से जो फार्मर्स हैं वो प्राइवेट प्लेयर के ऊपर डिपेंड हो जाएंगे अपना जो भी क्रॉप है उसको बेचने के लिए। तो यहाँ पे जो राइटर है उसने बात की है farmer produce trade and commerce promotion and facilitation act 2020, इसके ऊपर बात की है। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो वीट है और पैडी है उसमें 29% और 44% ही हार्वेस्ट जो है वो मंडी में बेचा जाता है और 49% जो पैडी है मतलब राइस है और 36% जो वीट है वो लोकल प्राइवेट जो ट्रेडर है उसको फार्मर जो है वो बेच देते हैं। तो अभी तक मतलब ऐसा है कि जो लार्जर प्रपोर्शन है वो तो ट्रेडर को ही बेचा जा रहा है और डायरेक्टली उसको मंडी में नहीं बेचा जा रहा है। तो गवर्नमेंट ऐसा क्या करे जिससे कि जो फार्मर्स हैं वो सिक्योर हो सके। तो गवर्नमेंट को नाइनटीन गवर्नमेंट को जो है वो मंडीज़ को टू रीज़न की वजह से जो है फार्मर इस बात के लिए बाध्य हो जाता है कि वो मंडी से बाहर सेल करे। पहली बात 1976 में सिर्फ 4145 ही इंडिया में जो है लार्ज मंडीज़ थी और उसके बाद जो है नेशनल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर ने ये बात रिकमेंड की थी कि हर एक फार्मर को ऐसी फैसिलिटी होनी चाहिए कि वो मंडी में वन आवर से कम टाइम में ही जो मंडी है वहाँ पे पहुँच जाए कार्ट के थ्रू, एक बैलगाड़ी के थ्रू। तो एवरेज जो है एरिया जितना हर एक मंडी जो सर्व कर रही है उसको 80 स्क्वायर किलोमीटर सर्व करना चाहिए एक मंडी को। तो मंडीज़ का नंबर जो है वो इंक्रीज़ करना चाहिए जितना भी पहले था उससे 41,000। लेकिन 2019 में अगर डाटा देखा जाए तो इंडिया में सिर्फ 6,630 मंडीज़ हैं। तो गवर्नमेंट ने खुद ही जो फार्मर्स हैं उनको वल्नरेबल बना दिया है कि वो ट्रेडर्स को अपना जो भी चीज़ें हैं वो ले जाके बेचें। तो अगर वो ट्रेडर्स को बेचते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट है फिर भी उनको ही लेनी पड़ेगी, because जो ट्रेडर्स हैं वो एक मार्जिनल फार्मर जो कि बहुत ही कम आ, कोई चीज़ उगाता है तो उससे तो वहाँ पे पर्टिकुलरली उसके खेत में जाके परचेस नहीं करेगा। अब यहाँ पे 2017 में भी गवर्नमेंट को ये रिकमेंड किया गया कि 10,130 जो मंडीज़ हैं उतनी तो एटलीस्ट होनी ही चाहिए। और दूसरा रीज़न जो बताया कि स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं वो बहुत कम ही उनके पास मार्केटेबल सरप्लस होता है आफ्टर जब उनका जो खुद का वो क्रॉप अपने लिए बचा लेते हैं उसके बाद उनके पास बहुत ही कम बचता है। तो उनके पास ये इतने पैसे नहीं होते कि वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को बियर करके पर्टिकुलरली वो मंडी तक ले जाएं और फिर वहाँ पे बेचें, तो वो ब्लेज ट्रेडर को ही बेच देते हैं बहुत ही कम प्राइस से। तो अगर प्राइवेट मार्केट रिप्लेस करते हैं मंडी को और आगे चल के, तो ये जो मार्जिनल फार्मर्स हैं वो और भी ज़्यादा वल्नरेबल हो जाएंगे उस सिचुएशन, उस कंडीशन में। वो ये सही बात है कि वो आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा वल्नरेबल हो जाएंगे क्योंकि उनके पास कोई बार्गेनिंग पावर इस तरह से नहीं रहेगी, because upper hand रहेगा ट्रेडर का, क्योंकि इनके पास उतना जो है वो पर्टिकुलरली क्रॉप नहीं है कि वो ट्रेडर्स से बार्गेनिंग कर सकें।
अब मंडीज़ के बाहर जो सेल करने की जो फ्रीडम जिस जो इस एक्ट में बात की जा रही है वो ऑलरेडी कुछ 18 स्टेट्स ऐसे हैं जिन्होंने ये परमिशन फार्मर्स को दी हुई है कि वो मंडी से बाहर अपना जो क्रॉप है उसको सेल आउट कर सकें। और दूसरी चीज़ जो है 19 स्टेट ने इस बारे में भी अलाउ किया है कि जो आ, बीच में जो ब्रोकर्स हैं, जो ट्रेडर्स हैं, वो डायरेक्टली फार्म हाउस से ही फार्मर्स से उनका जो प्रोड्यूस है वो परचेस कर सकते हैं। तो ये बात इस बारे में की जा रही है। और दूसरी चीज़, जो बिग प्लेयर्स हैं जो कुछ अच्छी कॉस्ट फार्मर्स को दे सकते हैं वो इस बात से मार्केट में जो है वो एंटर नहीं करते हैं, because जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट है वो बहुत हाई है, साथ में कलेक्शन करने की, एग्रीगेशन की। तो जब अगर एक पर्टिकुलर प्राइवेट प्लेयर जो है वो मंडी के बाहर अगर परचेस करने का सोचता है, विलेज ट्रेडर से परचेस करने का सोचता है, तो उसमें जो कलेक्टर कलेक्शन सेंटर्स हैं उन पे जो वर्क करने वाले वर्कर हैं उनकी सैलरी, ग्रेडिंग, स्टोरेज, ट्रांसपोर्ट, इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाती है। तो और दूसरी चीज़ ये जो अनाज है वो एक पेरिसेबल गुड्स है कि अगर अनटाइमली जो है रेन आ जाती है तो बिकॉज ऑफ दैट वो भी ख़राब हो सकता है। और दूसरी चीज़ जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो प्राइवेट मार्केट में भी फार्मर्स को उतना रेट नहीं मिल पाता है। और दूसरी चीज़ गवर्नमेंट का कहना है कि जो अब पर्टिकुलरली जो मंडी का जो टैक्स है वो एक तरह से गवर्नमेंट का सेव हो जाएगा और जो लोग हैं उनको मंडी टैक्स जो है वो नहीं पे करना पड़ेगा, फार्मर्स को मंडी टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा। बट राइटर यहाँ पे क्रिटिसाइज इस बात पे कर रहा है कि जो पंजाब है उसमें गवर्नमेंट जो है वो मार्केट कमोडिटी जो फ़ी लेती है और रूरल डेवलपमेंट फ़ी लेती है, तो पंजाब मंडी बोर्ड इस जो ये मनी है उसका जो यूज़ है वो रूरल रोड्स बनाने में, मेडिकल और वेटरनरी जो डिस्पेंसरीज़ हैं उनको बनाने में, ड्रिंकिंग वाटर को सप्लाई करने में और सैनिटेशन को इम्प्रूव करने में, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन को इम्प्रूव करने में हेल्प कर यूज़ करती है। तो ये जो सिस्टम है वो रहना चाहिए। अब लेकिन जो एमएसपी है वो सरवाइव तो करेगा, बट गवर्नमेंट जो है वो, क्योंकि गवर्नमेंट को जो मिनिमम जो बफर स्टॉक गवर्नमेंट को बनाना पड़ता है, जो पुअर पर्सन को पीडीएस सिस्टम के अंडर गवर्नमेंट जो सप्लाई देती है फूड की, उसके लिए गवर्नमेंट को एक बहुत बड़ा स्टॉक जो है एफसीआई के गोडाउन में रखना होता है। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस गवर्नमेंट रहेगी बफर स्टॉक को मेंटेन करने के लिए। बट ये जो पॉलिसी डिसीजन है इससे क्लियरली ये दिख रहा है कि आगे चल के जो बफर स्टॉक को मेंटेन करने के लिए भी गवर्नमेंट जो है वो एमएसपी पे डिपेंड नहीं करेगी। अब एमएसपी आखिर क्यों देना चाहिए, ये बात यहाँ पे चल रही है। जो फर्स्ट जो इनपुट और लेबर कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो commission for agriculture cost and price जो कमीशन है वो ये डिसाइड करता है इस फैक्टर के ऊपर कि इनपुट कॉस्ट कितनी है, लेबर कॉस्ट कितनी है और फार्मर्स की जो प्रॉफिटेबिलिटी है उस बात को ध्यान रखते हुए एमएसपी डिसाइड किया जाता है। बट एमएसपी जो है गवर्नमेंट बहुत ही स्लो रेट पे जो है वो बढ़ा रही है। अब यहाँ पे पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश की बात की गई है, क्योंकि यहाँ पे जो है जब ग्रीन रेवोल्यूशन लॉन्च हुआ था 1965-66 में, उस टाइम पे सबसे पहले यहाँ पे एफसीआई के गोडाउन बनाए गए थे। तो उसके बेसिस पे सबसे ज़्यादा जो प्रोक्योरमेंट है वो यहीं से ही होता है, इन्हीं सेंटर से होता है। तो अगर यहाँ पे जो मंडीज़ हैं वहाँ से गवर्नमेंट अगर प्रोक्योर नहीं करेगी ज़्यादा मात्रा में अनाज, तो वहाँ के जो किसान हैं वो वल्नरेबल रहेंगे, because उनके पास एक्सेस अमाउंट ऑफ जो है क्रॉप होती है जिसको फिर वो, अ, सेल नहीं कर पाएँगे। तो ये बात इस आर्टिकल में की जा रही है। नेक्स्ट ये जो आर्टिकल है वो बात करता है जो गवर्नमेंट ने अभी पर्टिकुलरली जो अपनी 20 नवंबर की एक नोटिफिकेशन रिलीज़ की है, उसमें जो आयुर्वेदिक पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, उनको ट्व-, 58 तरह की जो सर्जरीज़ हैं उनको परफॉर्म करने की, अ, जो है वो परमिशन दी है। तो यहाँ पे राइटर बात कर रहा है कि जो ये सर्जरी का काम है वो एक तरह से अप्रेंटिसशिप का काम है, जिसमें कि एक पर्टिकुलर जो अप्रेंटिस होता है वो एक पर्टिकुलर गाइड के थ्रू कुछ टाइम तक जो है वो कोई चीज़ सीखता है। और ये कोई मशीन नहीं है कि जहाँ पे, आ, कोई बाहर की चीज़ अगर एक पर्सन ने सीख ली, उसको ऑपरेट करना सीख लिया तो उस उतने से ही काम चल जाएगा। एक पर्टिकुलर डॉक्टर को जो है पूरी इंटरनल फंक्शनरीज पता होनी चाहिए, जो कि एक पर्टिकुलर जो एमडी या एमएस होता है वो अपने 2 साल या 6 साल का जो कोर्स होता है उसमें सीखता है। तो आयुर्वेदिक डॉक्टर्स को अगर ये परमिशन दे दी जाती है तो ऐसा जो है एरर हो सकता है। यूनाइटेड स्टेट्स में एक डाटा राइटर ने दिया है कि यूनाइटेड स्टेट्स में ऐसे 4000 सर्जिकल एरर्स हैं वो हर साल अकर होते हैं, डिस्पाइट वहाँ पे वेल कंसीडर्ड कंट्रोल है डॉक्टर्स के ऊपर, डॉक्टर्स और, अ, जो पेशेंट है उनका रेशियो भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन फिर भी ये एरर वहाँ पे आते हैं। तो इस बारे में राइटर ने यहाँ पे बात की है कि गवर्नमेंट को इस बारे में सोचना चाहिए। Then रिकैलिब्रेटिंग नेपाल और इंडिया के जो टाइज़ हैं, अब यहाँ पे जो इंडिया के फॉरेन, अ, सेक्रेटरी हैं हर्षवर्धन श्रृंगला, वो काठमांडू 26 नवंबर को उनका जो है वो विजिट था, जिसमें कि उन्होंने फ्लुएंट नेपाली में वहाँ के जो, अ, प्रेस है उससे बात की और ट्रेडिशनल जो है वो एक्सचेंज हुआ उनके टॉक का। बट यहाँ पे बात की जा रही है कि नेपाल और इंडिया के जो रिलेशन हैं वो एक तरह से अभी काफ़ी अच्छे नहीं हैं और बहुत ज़्यादा ही उसमें कंट्रोवर्सी होती रही है टाइम टू टाइम because अभी इंडिया ने जो अपना मैप रिलीज़ किया था आउट आफ्टर जो है फिफ्थ फाइव अगस्त को जो जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस हटाने के बाद, उसके बाद नेपाल ने एक अपना पर्टिकुलरली मैप रिलीज़ किया because India ने उसके साथ डिस्कस नहीं किया। तो जो काला पानी का इशू है नेपाल के साथ, उसको नेपाल और इंडिया के बीच में वो एक मेजर इशू था। और दूसरी चीज़, इंडिया जो है वो एक अपर हैंड रखता है नेपाल के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में because जब नेपाल में अर्थक्वेक आया था 2015 में, तब इंडिया ने जो है वो बहुत हेल्प की थी। बट डिस्पाइट इंडिया जो है बिलियंस ऑफ रुपीज़ नेपाल में ओवर द डेकेड्स डाल चुका है, बट इंडिया को जो है उतना लीवरेज नेपाल में नहीं मिल पाया है। तो इस आर्टिकल पे ये बात की गई है। सबसे पहला जो फर्स्ट इशू है कि नेपाल में जितनी भी एड मतलब जो मदद है अदर कंट्रीज़ करती हैं, वो नेपाल के प्लान के अकॉर्डिंग करती हैं। जो भी गवर्नमेंट वहाँ की प्लान करती है उसके अकॉर्डिंग करती है। और दूसरी तरफ जो इंडिया का जो प्लान है नेपाल को हेल्प करने का, वो इंडियन गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग होता है, जिससे कि नेपाल की जो वहाँ की गवर्नमेंट है वो उस हेल्प को जो है उतने अच्छे से पिक नहीं करती। और दूसरी तरफ चाइना का जो इन्वॉल्वमेंट है नेपाल में 2015 के अर्थक्वेक के बाद जो है वो बढ़ चुका है, बिकॉज़ चाइना का जो one belt one road initiative है उसमें नेपाल का भी इन्वॉल्वमेंट है। दूसरा जो पीपल टू पीपल टाइज़ है, इंडिया के बहुत सारे लोग नेपाल में वर्क करते हैं, जहाँ से वो है थ्री बिलियन रुपीज़ जो है हर साल, थ्री बिलियन डॉलर जो है हर साल जो है रेमिटेंस में इंडिया में भेजते हैं। तो जो ऑल ओवर जो वर्ल्ड में इंडिया में रेमिटेंस आता है उसमें से एट्थ नंबर पे जो है वो नेपाल का नंबर आता है। तो इंडियन गवर्नमेंट को जब नेपाल के साथ रिलेशन रखना है तो इस बारे में भी ध्यान रखना चाहिए कि नेपाल से इतना ज़्यादा जो रेमिटेंस है वो आता है। और दूसरी चीज़, इंडिया को, इंडिया जो है वो ये नहीं सोचना चाहिए कि नेपाल के जो लोग हैं वो सिर्फ इंडिया आते हैं। वो ट्वेंटी ईयर्स में, लगभग ट्वेंटी ईयर्स में मोर देन जो हंड्रेड कंट्रीज़ हैं वहाँ पे नेपाल के जो सिटीज़न हैं वो जॉब और एजुकेशन के लिए जाते हैं। और नेपाल की जो थर्टी थ्री फोर्थ जो पॉपुलेशन है वो थर्टी फाइव ईयर्स से कम है। तो इंडिया को जो है ज़्यादा से ज़्यादा नेपाल से जो है वो पीपल टू पीपल टाइज और ज़्यादा बढ़ाने चाहिए, ये बात इस आर्टिकल में की जा रही है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर रहे हैं कि यूनियन गवर्नमेंट ने प्रोसेस किया है कि फाइव जो बटालियन है सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस की, सीआरपीएफ की, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्सेस की छत्तीसगढ़ में, जिससे कि जो एंटी माओइस्ट ऑपरेशन है पर्टिकुलरली साउथ बस्तर रीजन है वहाँ पे कम किया जा सके। अभी 45 सेंट्रल गवर्नमेंट की फोर्स बटालियन वहाँ पे ऑलरेडी डिप्लॉयड है छत्तीसगढ़ के 14 डिस्ट्रिक्ट में, जो कि माओइस्ट अफेक्टेड हैं, और उसमें से जो एट डिस्ट्रिक्ट हैं वो सीवियरली अफेक्टेड हैं। और साथ में जो 45 बटालियन सेंट्रल गवर्नमेंट की हैं, साथ में 22 जो हैं वो स्टेट की बटालियन भी वहाँ पे हैं। तो सीआरपीएफ की जो स्पेशली ट्रेन जो कोबरा यूनिट है और स्टेट्स की स्पेशल टास्क फोर्स है और डिस्ट्रिक्ट की रिजर्व गार्ड है, वो भी ऑपरेशन में एंगेज्ड है। तो ये जो है वो नेशनल पॉलिसी और एक्शन प्लान है जो सेंट्रल गवर्नमेंट का लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज़म को कंटेन करने के लिए, इस वजह से ये ग्राउंड पे लॉन्च किया गया है। अब यहाँ पे इतना ज़्यादा सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट होने के बाद भी वहाँ पे एक सिक्योरिटी वैक्यूम है, मतलब वहाँ पे एक कमी है, पर्टिकुलरली जो साउथ बस्तर और अबूझमाड़ का जो रीजन है वहाँ पे ऐसे एरिया हैं जो कि बेस एरिया है माओइस्ट के, तो वो वहाँ पे मोबाइल वॉर मतलब चल फिर के जो गोरिल्ला वॉर टाइप है वो वहाँ पे लॉन्च करते हैं, जिससे कि जो आर्मी है वो वहाँ पे जब पर्टिकुलर वहाँ पे बेस बनाने जाती है तो उसी टाइम पे उन पे जो है अटैक कर दिया जाता है। तो ये बात यहाँ पे की जा रही है। और पहला जो बेनिफिट है ज़्यादा फोर्सेस का, तो इससे जो माओइस्ट हैं उनके ऊपर एक तरह से प्रेशर जो है वो बड़ा बन जाएगा, और दूसरा जो उनका पर्टिकुलरली मूवमेंट है वो एक रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा एक स्मॉलर एरिया में, जिससे उसको कंटेन करना ज़्यादा आसान होगा। और दूसरी चीज़ जो है इससे न्यू जो है सिक्योरिटी कैंप्स बनेंगे और नियर बाय विलेजेस के लिए आने वाले टाइम में जो रोड है, ट्रांसपोर्ट का नेटवर्क है, स्कूल है, आंगनवाड़ीज़ हैं, वो ओपन की जाएंगी और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन शॉप जो हैं अभी बंद हैं रिस्टोर की जाएंगी। मेजरली वहाँ पे जो एसटी पॉपुलेशन है वो रहती है, तो उनको जो है एक तरह से गवर्नमेंट फ्री राशन प्रोवाइड कर सकती है। और सिक्योरिटी एनवायरनमेंट अगर इम्प्रूव होता है तो रोड का नेटवर्क, मोबाइल टावर का नेटवर्क, इलेक्ट्रिसिटी पोल, ये सारा कुछ जो है वो इन्वॉल्व कर लिया जाएगा। और दूसरी चीज़ जो मनरेगा है उसको वहाँ पे लॉन्च करके जो वहाँ पे एसेट्स क्रिएट की जानी है, स्कूल्स बनाए जाने हैं, उससे लोगों को जो है वो जॉब मिल सकती है। और फोर्थ चीज़ जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे कि जो पर्टिकुलरली वहाँ के इलेक्शंस हैं और इम्प्रूव्ड सिक्योरिटी सिनेरियो में इलेक्शन कराए जाएंगे तो पॉलिटिकल एक्टिविटी बढ़ेगी, तो लोगों का जो है वो धीरे धीरे वहाँ पे डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे सीआरपीएफ के जो जवान हैं उनको बहुत ज़्यादा ही कॉशियस रहने की ज़रूरत है कि जब वो एक अपने बेस कैंप्स में मूव करते हैं तो उस टाइम पे जो माओइस्ट हैं वो उनके ऊपर जो है वो आईईडी इम्प्रोवाइज्ड जो एक्सक्लूसिव डिवाइस है उसके थ्रू अटैक कर सकते हैं। तो ये उनको बहुत ज़्यादा ही ध्यान रखने की ज़रूरत है। अब नेक्स्ट जो साउथ वाला पेज है इसमें कोई भी ऐसी, अब नेक्स्ट जो न्यूज़ है इसमें बात की जा रही है जो एडवोकेट हैं अश्विनी उपाध्याय, उन्होंने एक पिटीशन डाली है सुप्रीम कोर्ट में। उन्होंने बोला है कि राइट टू रिजेक्ट जो है उसको जल्दी ही इम्प्लीमेंट करना चाहिए इलेक्शन कमीशन को, कि अगर एक पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ में किसी भी कैंडिडेट को जो है नोटा से, अगर नोटा में सबसे ज़्यादा वोट पड़े हैं तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको जो है वो हटा के एक फिर से नया इलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि अभी जो पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो लोगों से डिस्कस किए बिना ही एक अपने कैंडिडेट को चुनती हैं, जिससे कि वहाँ पे उस पर्टिकुलर रीजन में लोगों की बिल के अगेंस्ट ही एक कैंडिडेट को चुना जाता है। तो अगर लोग किसी पॉलिटिकल पार्टी को एफिलिएट करते भी हैं उसके बाद भी उनको डिज़ायर्ड कैंडिडेट नहीं मिल पाता है। और दूसरी चीज़ जो है वो इससे जो है करप्शन पे चेक होगा, क्रिमिनलाइजेशन, कास्टिज़म और कम्युनलिज्म जो है वो ख़त्म होगा और पार्टीज़ जो हैं ऐसे लोगों को टिकट देंगी जो ऑनेस्ट हैं, पैट्रियाटिक हैं, ऐसे कैंडिडेट को टिकट मिलेगी। अब जो राइट टू रिजेक्ट है वो सबसे पहले लॉ कमीशन ने अपने 1999 की रिपोर्ट में सजेस्ट किया था कि एक कैंडिडेट जो है वो तभी डिक्लेयर किया जाएगा इलेक्टेड जब उसको 50% प्लस वन वोट जो है वो मिलेगी। और 2001 में इलेक्शन कमीशन ने राइट टू रिजेक्ट जो है वो लॉन्च किया था, ऐसा मतलब माना था कि उसमें जो है रिफॉर्म करना चाहिए। अब दूसरा जो background paper of electoral reform है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने 2010 में बनाया था, उसमें ये बताया था कि अगर certain percentage of votes negative हैं तो इलेक्शन का जो रिज़ल्ट है वो न्यूलीफाइड कर दिया जाएगा। नेगेटिव मतलब अगर वो नोटा पे पड़े हैं ऐसे वोट तो इलेक्शन का रिज़ल्ट जो है वो न्यूलीफाई कर दिया जाएगा। दूसरा जो है बात की जा रही है कि इंफॉर्मेशन शेयरिंग बहुत ही क्रूशियल है, ऐसा कहना है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो कि इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है 39 कंट्रीज़ की, जो कि पेरिस में, जिसका हेडक्वार्टर पेरिस में है, जो कि मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग से रिलेटेड केसेस को स्टडी करती है। तो उनका कहना है कि एक पर्टिकुलर मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में अगर जो गवर्नमेंट हैं वो आपस में डाटा शेयर करती हैं तो उससे जो है वो इसको इफ़ेक्टिवली कंटेन किया जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे ये जो वर्ल्ड न्यूज़ है इसमें कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। नेक्स्ट इंडिया में 350 मिलियन 5G कनेक्शंस हो सकते हैं 2026 तक, ये एक रिपोर्ट की तरह से बोला गया है। Thank you very much.